Hello everyone, let's study with Vandana Agarwal में आपका स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आगामी सेशन से हमें टीचिंग प्लान के अकॉर्डिंग ही टीचिंग कार्य करना है। तो इसी क्रम में मैं आज लेकर आई हूँ इंग्लिश का टीचिंग प्लान, जो है क्लास फोर के लिए और जिसका टॉपिक है वेकअप। तो आइए हम देखें कि इंग्लिश की शिक्षण योजना या टीचिंग प्लान को कैसे बनाया जाए। ये देखिए, शिक्षण योजना या टीचिंग प्लान बनाने के लिए हमें सबसे पहले चार कॉलम बनाने हैं, जिसमें डेट, क्लास, सब्जेक्ट और टाइम मेंशन करना है। तो ये जो हमारी शिक्षण योजना है ये 35 टू 40 मिनट्स की है, यानी कि एक पीरियड में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। क्योंकि ये एक पोयम है तो ये एक ही पीरियड में कवर हो जाएगी। जो इसके लर्निंग आउटकम्स हैं वो हैं the children are able to understand the poem, यानी कि जो चिल्ड्रन हैं, जो बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो पोयम को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। The children can narrate the poem in their own language, और चिल्ड्रन इस पोयम को अपनी खुद की लैंग्वेज में बता भी पाएंगे। Topic wake up. Required materials में आएगा a colour chart showing the morning scene, क्योंकि ये सुबह के बारे में है, सुबह सुबह जब बच्चे जागते हैं उस समय क्या होता है, तो इसमें हम एक कलर चार्ट दिखा सकते हैं जिसमें मॉर्निंग सीन को डिस्क्राइब किया हुआ है। Book and teaching material available on Diksha, और दीक्षा ऐप पर जो उपलब्ध सामग्री है इस चैप्टर से रिलेटेड उसका भी हम सहारा ले सकते हैं। अब हम चलते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। तो पहला स्टेप है in the beginning of teaching. इसमें हमें क्या करना है, teacher will talk to students about their surroundings and ask following questions. हम बच्चों से कुछ बातें करेंगे। ये फाइव मिनट्स का स्टेप है जिसमें हम क्वेश्चनिंग मेथड का प्रयोग करेंगे। हम इस टाइप के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जैसे have you see any bird in the morning, students yes बोलेंगे। When do you get up in the morning, तो वो बच्चे अपने अकॉर्डिंग बता सकते हैं। कोई बोलेगा अर्ली मॉर्निंग, कोई कहेगा फाइव ओ क्लॉक, कोई six o'clock. What do you see in the morning outside when you wake up, कि जब तुम सुबह उठते हो तो तुम बाहर क्या देखते हो। तो देखिए बच्चे सूरज भी बता सकते हैं, बर्ड्स भी बचा बता सकते हैं, डॉग, हैंड, जो भी वो देखते हैं। ठीक है, तो हम नेक्स्ट स्टेप लेंगे ड्यूरिंग द टीचिंग. तो अब हम शिक्षण के दौरान उस समय पर हम क्या-क्या कर सकते हैं। इसमें हम twenty to twenty five minutes का समय लेंगे और यहाँ पर जो असेसमेंट होगा वो ऑब्जर्वेशन के थ्रू होगा। Teacher will write new words of the poem with Hindi meaning on the black board. सबसे पहले जो टीचर है वो इस पोएम के जो न्यू वर्ड्स हैं उनका और हिंदी मीनिंग ब्लैक बोर्ड पे लिखेगा। Then recite the poem with proper rhythm and reasonable pause between words and lines. उसके बाद टीचर इस पोएम को रिसाइट करेगा कैसे, प्रॉपर रिदम के साथ और जहाँ भी पॉज है वर्ड्स और लाइन के बीच में उनके साथ। Now the teacher will ask the students to recite the poem aloud. उसके बाद हम बच्चों से पोएम रिसाइट करने के लिए कहेंगे और while the students are reciting the poem individually, the teacher goes around the class and observe how well students are reciting the poem. जब बच्चे इस पोएम को रिसाइट कर रहे होंगे तो टीचर क्लास में घूम के ये देखेगा कि बच्चे किस तरह से उसको रिसाइट कर रहे हैं। In between teacher will write the few lines of the poem on the board. और इसी दौरान जब बच्चे पोएम को रिसाइट कर रहे होंगे तो हम पोएम की कुछ लाइंस को ब्लैक बोर्ड पर भी लिख देंगे। This work will be done in English and Hindi language respectively. और ये कार्य हमें इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में करना है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि परिषदीय स्कूल के बच्चे इतनी फ्लुएंट इंग्लिश तो नहीं बोल पाएंगे और ना ही वो इसको अंडरस्टैंड कर पाएंगे, तो हमें ये काम दोनों ही लैंग्वेज के थ्रू करना है। आफ्टर टीचिंग, जब हमारी टीचिंग हम ये चैप्टर उनको पढ़ा देंगे, ये पोएम, तो हम क्या करेंगे, teacher will assess the learning of students through the questions. हम जो बच्चों की जो लर्निंग प्रोसेस है उसको कुछ क्वेश्चंस के थ्रू जज करेंगे। ये टेन मिनट्स का होगा और to check the assign work, और इसमें हम जो असेसमेंट होगा वो उनके जो हमने वर्क दिया है उसको चेक करने के थ्रू हम कर सकते हैं। जैसे which words have similar sounds in the poem, हम कुछ वर्ड्स लिख देंगे और बच्चों से कहेंगे कि उनके सिमिलर वर्ड्स बताइए। जैसे डे, तो बच्चे प्ले बता देंगे देख के, ट्रीज, शीप, तो इस तरह से हम उनको राइमिंग वर्ड्स पूछ सकते हैं उनसे। इसके अलावा हम कुछ क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं, जैसे who are already awake, where are the birds singing, what do you have learn from this poem. तो इस सब का आंसर देने से हमें ये पता चल जाएगा कि बच्चों ने पोएम को कितना अंडरस्टैंड किया है। असाइनमेंट और होमवर्क में all the students will write the eight lines of poem in English and learn these lines. Assignment में हम बच्चों को एट लाइन की पोएम लिखने और याद करने के लिए दे सकते हैं। टीचर्स फर्दर प्लान, जो शिक्षक की आगामी कार्य योजना होगी उसमें according to the level of the students the next teaching plan will be prepared. बच्चों के लेवल को देखकर कि वो कितना समझ रहे हैं, कितना अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग हम अपना नेक्स्ट टीचिंग प्लान बनाएंगे। तो ये थी शिक्षण योजना इंग्लिश की। अगर आपको पसंद आई तो कृपया इसे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।